नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। और फिर से स्वागत है मेरी एक नई रेसिपी में। तो आज हमने बनाई है साबूदाने की खीर, जो कि आप सब लोगों को बहुत ही पसंद आने वाली है और जिसको मीठा पसंद है उसके लिए तो सबसे बेस्ट है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करिए फ्रेंड्स। तो ये देखिए हमने चढ़ा दिया है कढ़ाई और उसमें डाल देंगे घी। बहुत ज़्यादा घी नहीं डालेंगे फ्रेंड्स, बस एक छोटी चम्मच भर के या 2 चम्मच, बस इतना ही घी डालेंगे। इधर हमने ले लिए हैं कुछ कटे हुए मेवे, जैसे कि 2-3 काजू, 2-3 बादाम, 2-3 पिस्ता। मेवा भी आप अपने हिसाब से, मतलब जो आपको पसंद है आप वो चीज़ें ले सकते हैं। तो घी में अच्छे से इसको फ्राई कर लेंगे, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा फ्राई करने से और बहुत बढ़िया खीर बनके तैयार होती है साबूदाने की और फटेगी भी नहीं अगर आप इस तरीके से बनाएंगे, और बहुत झटपट से भी बन जाती है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, बिल्कुल मलाईदार जैसे रबड़ी होती है ना, उस तरह का टेस्ट आता है। तो ये देखिए थोड़ा बाद में डाल देंगे थोड़े से किशमिश। किशमिश को ना हम साथ में नहीं डालेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि ये बहुत जल्दी से पक जाते हैं। तो इसको थोड़ा सा जब हमारे काजू बादाम अच्छे से फ्राई हो जाएंगे तब इसको डालेंगे और 1-2 मिनट के लिए अच्छे से चलाते हुए इसको ये देखिए भून लेंगे और बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आता है। आप चाहें तो वैसे भी मेवे डाल सकते हैं, मतलब बिना रोस्ट किए हुए, लेकिन अगर इस तरीके से डालेंगे ना तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। ये देखिए बढ़िया से फ्राई हो गए ना। बस अब हम इनको निकाल लेंगे अलग बर्तन में। बहुत अच्छी सी खुशबू आने लगी है इनमें से। ये साबूदाने की खीर आप व्रत में खा सकते हैं, वैसे भी कुछ मीठा खाने का मन है तो आप बना सकते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब इसी कढ़ाई में हम डाल देंगे दूध। ये दूध मतलब पहले से गर्म करके ठंडा किया हुआ दूध है। ये देखिए इस तरीके से मलाई सहित इसको डाल देना है दूध को और अच्छे से दूध में उबाल आने देंगे पहले। तो ये देखिए हमारा दूध अच्छे से उबल गया है और पहले से पका हुआ दूध था तो ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा है। अब हमने जो साबूदाना भिगो के रखा था उसको 2-3 पानी से अच्छे से धो लिया था, तो उससे जो एक्स्ट्रा उसमें स्टार्च होता है ना वो निकल जाएगा। तो हमारा साबूदाने की खीर जो है ना चिपकी चिपकी सी नहीं बनेगी, बढ़िया से खिली खिली सी बनेगी। तो उसको 2-3 पानी से ज़रूर धोएं। ये देखिए बढ़िया से 2-3 पानी से धुल दिया है और कम से कम 3-4 घंटे पहले ही इसको भिगो दिया था, तो बढ़िया से फूल भी गया है साबूदाना हमारा। अब इसको डालने के बाद में अच्छे से चला देंगे चम्मच से।
ये देखिए, और यकीन मानिए फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी ये खीर बनके तैयार हुई थी, सबको बहुत पसंद आई थी। मेरी बेटी वैसे कम खाना पसंद करती है साबूदाने की खीर, लेकिन जब मैंने बनाई ना उसको बहुत अच्छी लगी, बहुत मज़े से खाई उसने। और डाल देंगे साथ में कुछ मेवे जो हमने फ्राई करके रखे थे, और थोड़े से मेवे बचा लिए हैं, ऊपर से डालेंगे बाद में। तो ये देखिए, इसको चलाते रहेंगे अच्छे से। तो आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करना, और अगर आज की रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगी ना तो लाइक भी कर देना, प्यारे प्यारे से कमेंट भी कर देना फ्रेंड्स। ये देखिए, बढ़िया से उबाल आ गया है और बिल्कुल भी हमारा साबूदाना चिपका नहीं है और ना ही हमारी खीर फटी है। क्योंकि कई बार होता है ना कि साबूदाने की खीर अगर हम उसको अच्छे से धुलेंगे नहीं तो वो फटी फटी सी हो जाती है, वो बिल्कुल ना तो देखने में अच्छी लगती है और ना ही खाने में अच्छी लगती है। और अब जैसे उबाल आ गया तो इसमें डाल देंगे चीनी। ये मैंने 3 चम्मच चीनी डाला है। मीठा आप अपने टेस्ट के हिसाब से रख सकते हैं, जितना मीठा आपको पसंद है या जितना मीठा चाहिए उस हिसाब से आप चीनी डाल दें इसमें। और चीनी डालने के बाद में भी इसको थोड़ा सा चला देंगे। तो ये देखिए, बढ़िया सा उबाल आ गया और बढ़िया सी गाढ़ी सी क्रीमी सी हमारी साबूदाने की खीर बनके तैयार हो गई है। तो आप इसको जब आपका व्रत हो या कभी वैसे मीठी चीज़ कुछ खाने का मन हो तो आप बना के खा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया खीर लगती है खाने की। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया ना इसका। अगर आपके पास में केसर है तो 2-4 धागे केसर के डाल दें तो थोड़ा सा कलर अच्छा सा हो जाएगा इसका। अगर नहीं है, मेरे पास नहीं था तो मैंने नहीं डाला है। वैसे भी बहुत अच्छा सा देखिए क्रीमी सा खीर बन के तैयार हो गई है हमारी। और बस आराम से इसको खाइए, अपने गेस्ट को खिलाइए, अपने घर के सभी मेंबर को खिलाइए, बच्चों को खिलाइए। तो आप लोग एंजॉय करिए और ट्राई ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। फिर से मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ में।